हेलो स्टूदेंट्स वेलकम तू माई यूटूब चैनल इंटीग्रेटेट फिजिक स्टडीज आई पी एस एथरे मूँ अल्ड़ी प्लस टू सेकेंडर सिलाबस कंप्लीट करी सारची एब मुँ प्लस थी सीवी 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 ओनलाइन क्लासेस रो वीडियोज गुड़ा प्रती वीडियोज रे मुँ प्रती वीडियोज को यूनिट वाइज एच पर सिलाबस होजाई की रोखेते भी तमें सार्च करी पारिवा ओके थेंक्यू हेलो स्टूडेंस आज रो टोपिक रे आमें पॉंपिंग भी सर पोडिवा सो आमें जानिला जे लेजर एक्षन पाईबा पाईए पॉपुलेशन इन्बर्शन यहां ती भावरे दरकर सो इपॉपुलेशन इन्बर्शन माने गणा तमारो हायर एनेरजी लेबल रे सी संख अगें पॉपुलेशन इन्बर्शन ताम रहे एच कंपार तो दर लोवर एनरजी लेबल उलो टाही जीवा ओकें तो दर गुटेन नन इकलिवर्यम स्टेट आमें पाईबा तो इपॉपुलेशन इन्बर्शन तामें केमती अचीब करी पारीबा तार वे हला पॉपुम्प अटब मने टो प्रोशस औफ एक्सितिंग लेजर मिडियम विट सुटेबल फॉपुलेशन एनरजी in बर्ड़ु अचीव ओपुलेशन इन्बर्शन तो एक्सितरन निवाइज ओपुलेशन इन्बर्शन पाई पॉपुलेशन पाईबा पुलेशन पाई पाईबा कु यू मेथोड उडा यूज हुए लाइक यूर ऑप्टिकाल पॉंपिंग देन इलेक्ट्रिक दिस्चार्ज पॉंपिंग डारेक्ट कॉंबर्शन केमिकल रियक्षन एंड इन इलास्टिक एक्टम एक्टम कोलिजन सो देखो एई भी तरू जोदिया में याको टेबूलार डाटारे पूट करीबा ताले एठी टेबूल्ड आमें देखी पर चू नेम अब दर लेजर आओ तमारो टाइप पॉंपिंग सो फास्ट जोदिया में कार्बोन डायक्साइट लेजर देखी वा एटा हुची केमिकाल डियक्षन केटेगोरी रेगला ताप रे रूबी लेजर टा हुची उड़े थ्री लेबल लेजर इजो लेबल जोग वहाई हुची आक्कु आमें डीटेल आक्कु पढ़िवा थ्र लेबल फॉर लेबल तू लेबल भी आची है वेटा हुची ऑप्तिकल पंपिंग रेगला रूबी लेजर टा ता पिरे गैसियोस आयोन लेजर टा एटा इलेक्रिक डिस्चरज केतेगोरी रेगला सेमीकन्ड़क्तर लेजर उची आटू लेबल लेजर एटा डिरेक्ट कन संदे जाओ ची आओ हिलियम नियोन लेजर वा ह एच ए एन ए लेजर विच इच फोर लेबल लेजर एटा इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज रे बला सो एई वितरू जो अप्टिकल पॉम्पिंग डा एथी तमरों उटे लाइट सोर्स द्वारा आमें एनर्जी सप्लाय करीबाँ जेनरली आमें एथी बाई जैनन फ्लेश लेंप कॉमनली यूज कर थाओ ओके इस इस यूज़ एज दा ओप्टिकल सोर्स तो एई सबू जयते लेजर सिस्ट्रम पाई आमें टाइप पॉम्पिंग देखिला तको एवे वन बाई वन ठीके ब्रीफली स्टोडी करीबाँ सो प्रथा में असीला तमरों ओप्टिकल पॉम्पिंग दखर टी फिगर र एट ओव एथरी ही गोला एक्साइट स्टेट एठी एटी एटू को आमें मेटा स्टेबल स्टेट हिसाब रहन ओचू ओके तो फिगर रे मुएका डारेक्ट बुझाओ ची जाहा लेखाई ची दखाओ पॉम्पिंग प्रोसेस रामें कॉन करीबा बाहरों एनरजी अच्छा इन केस अब अप्टिकल पॉम्पिंग लेजर मुडियोम को आमें इराडियेट कोरीबा विथ दे राडियेशन ओफ्रिक्वेंशी सपोज न्यू न्यू पी ही गला आमरो फ्रिक्वेंशी ताले एच न्यू पी ही गला एकुवलेंट तो दो एनरजी दिफरेंस ए E3-E1 ओके एठी न्यू पी लखाईची मने एठा हुची तमारो पॉम्पिंग फ्रिक्वेंशी पी स्टैन्स पर पॉम्पिंग ओके अच्छा एजो स्टेट एक्साइट स्टेट E3 को देखुच वो दिस इज नोट स्टेबल वन ओके एठीर तमारो लाइप्टाइम बहु तो दो ग्राउंड स्टेट E1 ओके सो एठी E3-E1 हे गला तमारो पॉम्पंटानियोस प्रोसेस E3-E2 भी पॉम्पंटानियोस प्रोसेस ओके अच्छा जो दी एठी E1 को गला ताहले आमरो किछी लाभ हो नहीं किन्तु E2 को दिजाईची मने मेटास्टेबल स्टेट को विए एओक्टी एडिए अपर एक्साइचेट सेट तयानु करी एठी E2 रे वे पॉम्पंटानियोस प्रोबाबिलिटी जाधी देखी बा, ताहले E2-E1 मने एजो E2-E1 एजो E1 एजो एजी एजी ट्रोबाबिलिटा बूथ अलपो रही भाओ, ओके, आजी लार्ज नमब of atoms will accumulate here at the energy level e2 which is the metastable state so that e2 रे बेसी संख्या रही रही ले e1 रही रही ले तरणू करी आमें एबे population inversion easily achieve करी पारिला okay so ये हला तमरा three level scheme similarly एबे जदि आमे four level pumping scheme कु देखिवा as you can see in this figure 80 left side rate of pumping कु शो कुरची right side laser action कु ताले similarly आमें जोदी बाहरू energy supply कुरूचू then atom from the ground state e1 it will be excited to do a higher excited state e4 okay आचा e4 again same कथा it is very unstable having very less lifetime तेणू एठी atom बेसी समार रही पारी बनी आव rapidly decay करी जिवा जोटा कि आमें एक्स्ट्रा एबे fourth energy state टे रखी चू मजी रे which is e3 which is a metastable state so एई साब रे atom गुडा rapidly e3 state को decay करी गले from e4 आचा एटा जेहतू e3 टा मेटastable state होची त्याणू यारो lifetime बेसी होची आचा जस्ट यारो तड़े जो state e2 ताक्कु जोदी आमें e3 सोईतो compare करूचू ताहले दखा एठी number of atoms in e3 is more than the number of atoms in e2 that means population inversion is achieved between e3 and e2 ताहले जोदी एद्वी energy state रो जो difference होची e3 minus e2 suppose it is equal to h new 3 2 ताहले एती की energy रो जोदी incident beam आमें trigger करूचू then एबे atom गुडा stimulated वे रे transition यारो हबा from e3 to e2 ताहले एती की energy रो जोदी incident beam आमें trigger करूचू hence we will get laser beam एई बढ़िया ओके ताव यो तितो जोदी पुणी जो वापस पुणी ground state को आसीब e2 को पहंची कला पोरे एए atom माने जेते वोड़े ground state e1 को वापस आसीबे ताहले एई ट्रांजिशन टाह एक्चुली non-radiative transition हबो तो आमरा laser light आमें पाऊचु एक्चुली एई द्वी state पाई ओके एई द्वी state रे आमें population inversion एस्टाबिस कर दाबा so that we are getting stimulated transition and hence laser beam okay so this is your optical pumping method second method आसीला electric discharge method जो तरे की आमें electron reproduction करिगा in an electric discharge tube thereby these electrons are subjected to a strong electric field so that the electrons will be accelerated to high velocities okay एई high velocity accelerated electrons को एबे आमें कुलाइट करिबा with the gaseous atom so that एमने तांकरो energy डाँ ट्रांसफर कर देबे एई gaseous atom को okay so after gaining this energy the gaseous atom now go to the excited state so this method is known as electric discharge method okay and this method of pumping is used in gaseous ledgers like argon ledger helium neon ledger by HENE ledger then your carbon dioxide ledger so एजो energy transformation टा हूँची ताको हमें equation भी रिप्रेजेंट करी परीबा A plus E star is giving you A star plus E okay एठी A represent करूची gaseous atom रा ground state को that means A star represent करूची gaseous atom रा excited state को similarly E star आव E represent करूची electron in the higher and lesser kinetic energy okay third में थार को एवे दखो एटा हूची direct conversion so एठी आमें electric current apply करीबा to the direct band gap band gap जो मना आमें पधी तिला plus 2 रे semiconductor रहूची तिला band gap ता between the valence band and conduction band so T मध्य यह वढ़ यह सेमी कंड़क्टर लाइग G A A S गेलियम अर्सेनिक यह वढ़ सेमी कंड़क्टर रह बैंट गया उपर आमें electric current electric energy apply करीबा so that the combination of electrons and holes takes place because आमें जानी चू balance band रू electron गुडा यह यह जंप करीबे conduction band को living behind an empty space which is known as hole so during this process the electrical energy is directly converted into light energy जानु करी एई method जूटा की pumping यूज करा हुची एटा को आमें semiconductor ledger रहे यूज करी थाओ okay fourth method है ला in elastic collision between the atoms actually this is the next stage of electric discharge method जूटा आमें उपरे second method रहे पोढ़ी ला से तरे आमें देखूते लाजे accelerated electron माने atom गुडा को excite कोरते ले now suppose आमें गोटे combination नबा two types of gases गोटेहला A आ गोटेहला B such that they have same or nearly same coinciding excited state A star and B star ताहले जम्ती कोई ली दूरिंग अलेक्रिक इस्चार्ज मेथर्ड अटम्स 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 atom A star में पाइला they will now collide with the B atoms in the lower energy state or ground state तो यह कोलिजोन डा इनलास्टिक कोलिजोन अब जाहा द्वारा यह A स्टार जो अटम डाव छी, it will transfer its energy to the atom B, okay, that means the atom B will now gain the energy and go to the excited higher energy state, B स्टार, okay, so after losing the energy, the atom A again return back to its lower state, okay, तो यहार एक्जाम्पूल हाला, helium neon बा HENE laser and carbon dioxide laser and the process यहाको आमें रिप्रेजेंट करी पारिबा, यहीं कोटें प्रिंटिंग मिश्टे को छी, यहाँ, HE हाँ, okay, यहीं प्रोसेस को आमें रिप्रेजेंट करी पारिबा, by A plus electron giving you A star and A star plus B will give you B star plus A, माने, यहीं फास्ट जो रियेक्शन टा, यहाँ, अल्रेडी तमर इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज को सो करुछी, यहाँ, सेकेंट तमर एक्टम द्वारा जो इन इलास्टिक कोलिजन रे, एनेरजी रो ट्रांस्पोर्ट रहोची, ताको यह सो करुछी, सेसो मेथोड टाहला केमिकाल मेथोड, दखो किछी डा केमिकाल रियेक्शन द्वारा भी, आमें एक्टम को रियेज करी पारिवा, टुद एक्साइटेड स्टेट, ओके, एक्जाम्पूल तमर हला डाय लेजर, सो यही बड़या पॉम्पिंग को आमें यूज करू, in case of HF and HCl लेजर, मना hydrogen fluoride and hydrogen chloride लेजर, अचा, जोधी सपोज, एक्जाम्पेर कोशेन आ सिला, जी, डिफरेंशियर बिट्वेन अप्टिकल पॉम्पिंग और इलेक्रिक पॉम्पिंग, ताले दखो, अप्टिकल पॉम् प्यालlando कॉमपिंग प्यारिया, जर्ख असरीे बलोगा, अप्टिकल पॉम्पिंग, डिफले अच्छ कोशला इसरो मळलगा, प्यालों कोशें अन कोशें रिलेक्ट हो आथें, इस अस्टा प्नकी कोशें पॉम्पिंग इंपॉम्मिग पॉम्पिंग यूजर, यही बिसके अर्म आप एनर्जी बैंड्स ओके सॉलिड केसरे आमरा एनर्जी लेबल टाइनर्जी बैंड अकर रहे था है तापरे एई साइट रहा में दखुच जूजे इट इज मोश्ली सुटेट फोर योर गैसियोस लेजर्स है इपने इडिस्क्रीट अर्जी लेबल से सर जो दिया में इडिवी टर एक्जम्पल दवा अप्तिकल पॉम्पिंग यूज वे इन केस अब रूबी लेजर आउ तमारो इलेक्रिक पॉम्पिंग यूजवे लेक्रिकल पंपिंग टा एची अनी लेजर बाहिलियम नियॉन ल आउट्पूट तो दा इन्पूट एनर्जी जम्तिया में फोर एजम्पल जे कॉंडसी भूटे मेशीन बाद डिवाइस रोएफिशेंट्सी केम्ति बाहर करीबाँ ओविसली तार आउट्पूट को कंपेर करीबाँ विद आप दा इन्पूट सो एठी जदी सपोज आमें कोई बाँ जे आउट्पूट आउट्पूट एन्पूट एनर्जी मने जोटा की एनर्जी आमें यूज करूचू पॉम्पिंग पाई ओके दिसी दा इन्पूट एनर्जी ताले इट्टा हेवला तारो सिंबल एफिसेंट्सी रो जम्तिया में कानूट्स इंजिन भी एफ साबरी भी लेखी पारीबा ओके सो डिफेरेंट लेबल्स अफ लेजर्स पाएं आमरो एफिसेंट्सी भी अलगालगा असीब एठी दखा साइट फिगर रहें आमें गोटे टू लेबल सिंपल लेजर स्कीम दखोचू जो तिरे की इन्पूट एनर्जी द्वारा इवान र जी रहे ईटू रू ईवान को पूली फेरिया हुच छी ओके सो गोटे टू लेबल लेजर पाएं आमें देखिला जा आउट्पूट एनर्जी दा इन्पूट एनर्जी सोईता इक्वेल रहुची अट मेंस हीर दा एफिजेंशी इज वान और हंड़ेट परसेंट अच्छ फोर लेबल आओ त्री लेबल को आमें जथी और करीवा ताहले फोर लेबल रहे हम्रों और एफिज удар को और हिवा एस दाफ द cabinet three level तो जदियो कम रही भा फिर भी आमें 4-level ledger कु ही prefer कर वा because काई की? because in this case the pumping is very easier thus the population inversion can be more easily achieved so 4-level था बेशी preferable because एठी population inversion था बहुत सहज रहे आमें पाई जाओ because एठी तमरा pumping था easier रहे as compared to the 3-level ledger thank you